हम सब भागी साली हैं कि हम जी रहे हैं और हम सब भागी साली हैं कि हम किसी की जीवन भी बचा सकते हैं और कैसे आईए हम आपको बताते हैं भारत में लोग अंगो की अंतिम चरन की विफलता से परभावित हो रहे हैं बता दे कि हमारे देश में लगवग एक लाग पच्छतर हजार गुर्दा ट्रांस्प्लांट की अवस्यक्ता है साथ ही एक लाग से भी अधिक kidney transplant, 50,000 से जिएदा हिरिदय transplant और 20,000 से जिएदा फेफला transplant की आवा सकता है इसके साथ ही एक लाग से भी ज्यादा cornea transplant की ज़रुरत है और परतियार उपन हमारे देश की सबसे महानतम चिकिचकी प्रगती है अब सवाल खड़ा होता है कि हम ये अंग कैसे प्राप्ट कर सकते हैं और कहां से प्राप्ट कर सकते हैं तो इसका जवाब है कि हम ये अंग जीवित और मरिह वे दोनों से प्राप्ट कर सकते हैं हम जिवित लोगों से लिवर गुर्दा टीश्यू प्राप्त कर सकते हैं और मृत बाड़ी का गुर्दा किड़नी फेफ़रा हिरदय अगनासय आथ कौर्णिया और अनी टीश्यू ले सकते हैं जिवित अंगदान केवल परिवार या मितरों के बीच किया जा सकता है उससे भी केवल कुछ अंग प्राप्त करताओं को ही उनके अनुकुल अंग प्राप्त होते हैं लेकिन मित अंगदान की संख्या में कमी के कारण लोगों को अपनी अंतीम सांस तक इंतजार करना पड़ता है इसलिए अगर हम अंगदान करने की सोचते हैं और अंगदान करने की कसम लेते हैं तो अंग के इंतिजार में अंतिम सांस ले रहे लोगों को हम सम उन्हें एक आशा की नई किरन दे सकते हैं अब एक और सवाल आपके मन में आता होगा कि अंग परत्यारोपन कैसे किया जाता है। जब कोई व्यक्ति दुरगटना ग्रस्थ होकर या आधात या सदमे के कारण अस्पताल में लाया जाता है तो चिकित्सक उसके जीवन को बचाने के लिए सर्वस्रेश्ट परियास करते ह फिर भी कई बार मस्तिस्क अस्थाई और परिवर्तनी रूप से काम करना बंद कर देता है और उस व्यक्ति की मस्तिस्क मृत्यू हो जाती है लेकिन उसका दिल अभी भी धड़करा होता है क्योंकि वह व्यक्ति वेंटीलेटर पर रखा गया है। जीवन की यह छती एक नई आसा जगाती है। इस अवस्था में अंगदान किया जा सकता है। अंगदान के बारे में जानकारी सलाह लेने के बाद व्यक्ति का परिवार अंतिम नीरने लेकर सहमती पत्र भर कर अपनी रजामंदी देता है। उसके बाद अंगदाता के चिकितसकी और सामाजी कितिहास क दर्ज किया जाता है इसके बाद चिकित्सकी टीम राजी प्राधिकार पर संपर करती है फिर राष्ट्य और राजी प्राधिकार संभावित अंग प्राप्त करने वाले लोगों की प्रतिक्षा सुची की जांच करते हैं फिर वे रक्त वप्रकार अंग का माप अंग की चिकि नहीं करते हैं जो योग यांग प्राप्त करता होते हैं उनका चयन करने के बाद राज प्राधिकार अस्पताल के साथ संपर करते हैं फिर संभावित अंग प्राप्त करता को अस्पताल फोन कर सुचित करता है उसके बाद फिर फाइनली अंगों का परतियार उपन किया जाता इस तरह से एक अंगदाता आठ लोगों का जीवन बचा सकता है और टिश्यू दान कर अंगीनत लोगों के जीवन को बेहतर कर सकता है इसलिए अब समय आ गया है अंगदाता का अंग एक अंजान को जीवन का मुझे उपहार प्रदान करने का कोई भी वैक्ति कौर्णिया दान कर सकता है लेकिन केवल कुछ लोग ही अंगदान कर जीवन का उपहार प्रदान कर सकते हैं इसलिए अंगदान के लिए प्रतिक्या करें और अंगदान कर जीवन की अंतिम सांस ले रहे लोगों को एक नई जिन्दगी प्रदान करें अंगदान करने के लिए आप अंगदात करना चंता निर्मान करना और स्थापित करना है मौन फार्डेशन के बारे में और अधिक जानने के लिए दिए गए वेबसाइट पर विजिट करें या पूच काच के लिए दिए गए इमेल पर संपर कर सकते हैं और इस वीडियो को अपने परिवार और अपने दोस्तों के सा सेयर करें धन्यवाद जारखन न्यूज 9 सची खबर आप सब के साथ